Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे GRAMMAR का एक बहुत ही important topic subject verb agreement, और ये इस टॉपिक का PART 1 है। इसका रिमेनिंग पार्ट हम नेक्स्ट वीडियोस में देखेंगे। ये टॉपिक काफ़ी कॉमन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है सभी बैंकिंग और सभी SSC एग्जाम्स के लिए। तो इसके कॉन्सेप्ट्स को हम समझेंगे और सारे रूल्स हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, subject verb agreement का मतलब क्या है? Subject verb agreement का सिंपल सा मतलब है कि सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वर्ब आनी चाहिए। यदि सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर होगी, और यदि सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो वर्ब भी प्लूरल ही होगी। ये सिंपल सा रूल है इसका। आ, लेकिन काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स हैं इसके। जैसे यहाँ पर यदि आप ये सेंटेंस देखें, he goes to school every day and Ram and Shyam go to school every day. तो ये ऊपर वाला सेंटेंस भी करेक्ट है और नीचे वाला सेंटेंस भी करेक्ट है। यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट है ही, तो हमने यहाँ पर गोज लगाया है, और यहाँ पर राम एंड श्याम है तो यहाँ पर हमने गो लगाया है। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं ही हैज़ डन और दे हैव डन, तो ये दोनों ही सेंटेंस करेक्ट हैं। ये सिंपल कॉन्सेप्ट है। और यहाँ से हम कुछ रूल्स पढ़ेंगे, जैसे a past tense in the principal clause should be followed by a past tense in the subordinate clause. इसको समझने से पहले आप क्लॉज को समझिए। क्लॉज क्या होता है? जैसे एक सेंटेंस है और उसमें दो पार्ट हैं। जैसे ये वाला सेंटेंस देखिए आप, शी हिंटेड, ठीक है, तो इसमें ये सब्जेक्ट है और ये वर्ब है, तो ये एक पार्ट हो गया। और दूसरे पार्ट में देखिए शी एक सब्जेक्ट है और ये वर्ब है, ये दूसरा पार्ट हो गया। लेकिन ये जो पार्ट है ये दैट से शुरू हो रहा है, ठीक है, ये वाला पार्ट कंप्लीट है, शी हिंटेड, मैं ऐसे बोल सकता हूं कि शी हिंटेड, लेकिन ये वाला पार्ट जो दैट से शुरू हो रहा है उसको मैं इंडिपेंडेंटली नहीं बोल सकता, इसलिए वो सबऑर्डिनेट क्लॉज है, मतलब इस वाले क्लॉज पर डिपेंड है। ये है मेन क्लॉज और ये है सबऑर्डिनेट क्लॉज। तो रूल का मतलब ये है कि यदि प्रिंसिपल क्लॉज, जैसे इसमें शी हिंटेड है, ठीक है, तो प्रिंसिपल क्लॉज यदि पास्ट टेंस में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज भी पास्ट टेंस में होगा। अब इसमें यहाँ पर हिंटेड लिखा हुआ है और यहाँ पर वांट्स लिखा हुआ है, तो ये गलत है। तो यहाँ पर हिंटेड है पास्ट टेंस में और यहाँ पर वांटेड है पास्ट टेंस में, तो नीचे वाला सेंटेंस जो है ये करेक्ट है। इसके बेस पर काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। और यहाँ पर आप देखें ये भी सेंटेंस, इसमें विल लगा है, तो यहाँ पर विल का आपको पास्ट टेंस करना होगा, विल का वुड करना होगा, क्योंकि यहाँ पर ये पास्ट है। और इसका एक रूल ये है, ये सेकंड वाला रूल यहाँ पर लिखा हुआ है, ये है इसका second rule. When the subordinate clause expresses a universal truth, a quotation or a fact, it must be in the present tense. यदि सबऑर्डिनेट क्लॉज यूनिवर्सल ट्रुथ को एक्सप्रेस करता है, कोटेशन को एक्सप्रेस करता है या किसी फैक्ट को एक्सप्रेस करता है, तो उसको हम प्रेजेंट टेंस में ही रखेंगे, क्योंकि प्रेजेंट टेंस में रखने का मतलब ये है कि वो चीज़ हमेशा ट्रू है, हमेशा सही है, चाहे उसको आप प्रेजेंट में बोलें चाहे आप पास्ट में बोलें।
जैसे एक ये एग्जाम्पल देखिए कि पानी 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलता है, तो इस, इस सेंटेंस को यदि आप पास्ट में बोलें या प्रेजेंट में बोलें, वो जो फैक्ट है वो चेंज नहीं होगा, जो रियलिटी है वो चेंज नहीं होगी टेंस के हिसाब से, तो इसलिए इसको आप प्रेजेंट सिंपल टेंस में ही लिखेंगे। जैसे ये यहाँ पर देखिए ये sentence, he said that water he said that water boils at 100 degree Celsius, तो यहाँ पर ये सेंटेंस करेक्ट है। हालांकि इसमें ये पास्ट टेंस है प्रिंसिपल क्लॉज में सेड, और ये प्रेजेंट टेंस है, लेकिन फिर भी ये करेक्ट इसलिए है क्योंकि इसमें हम यूनिवर्सल ट्रुथ की या फैक्ट की बात कर रहे हैं। ठीक है, ऐसे ही ये वाला सेंटेंस है, देखिए इसमें इसमें फॉल्स होगा यहाँ पर, तो ये सेंटेंस करेक्ट है। और इसमें honesty is the best policy ये कोटेशन है, तो ये सही होगा, ये वॉज गलत होगा इसमें। ठीक है, तो सिंपल कॉन्सेप्ट है। और when the when the principal clause is in the past tense and the subordinate clause is introduced by then, subordinate clause may be in the present tense or past tense. यानी सबॉर्डिनेट क्लॉज यदि then से इंट्रोड्यूस हो रहा है तो उसको आप प्रेजेंट या पास्ट दोनों में ही लिख सकते हैं और दोनों में ही वो करेक्ट माना जाएगा। जैसे यहाँ पर देखिए, he liked you better than he he liked me और ही लाइक्स मी, ये दोनों ही सेंटेंस करेक्ट हैं और ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये ये भी आप पढ़ सकते हैं, ये भी दोनों सेंटेंसेस करेक्ट हैं। अब हम आगे देखते हैं। अब देखिए, अभी तक हमने बात की थी कि प्रिंसिपल क्लॉज पास्ट टेंस में होगा, और यदि प्रिंसिपल क्लॉज प्रेजेंट में है या फ्यूचर में है तो सबॉर्डिनेट क्लॉज आप किसी भी टेंस में लिखेंगे तो वो करेक्ट आपका माना जाएगा। ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। जैसे यहाँ पर ये सारे सेंटेंस करेक्ट हैं। यदि प्रिंसिपल क्लॉज पास्ट में, प्रिंसिपल क्लॉज प्रेजेंट में या फ्यूचर में होगा, प्रेजेंट या फ्यूचर में होगा, तो उसके बाद सबॉर्डिनेट क्लॉज आप किसी भी टेंस में लिख सकते हैं, सारे सेंटेंस आपके करेक्ट माने जाएंगे। एक रूल ये है कि दो नाउन हैं और अलग अलग नाउन हैं, वो एंड से जुड़ी हैं, तो डेफिनेटली वो प्लूरल होंगी और सिंगुलर नहीं होंगी। जैसे कंप्यूटर और टेलीकम्युनिकेशन, ये दोनों अलग अलग सब्जेक्ट हैं, तो इसलिए यहाँ पर हम हैव बोलेंगे, हैज से ये गलत हो जाएगा। नीचे वाला सेंटेंस करेक्ट है। और यहाँ पर आप देखिए, ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। यदि दो नाउन हैं, जैसे प्रिंसिपल है और टीचर है, यदि दोनों से पहले दा लगा हुआ है तो वो दो व्यक्ति और दो पोस्ट मानी जाएंगी, दो पोस्ट हैं और दो व्यक्ति हैं और प्लूरल माना जाएगा। ठीक है, यदि दो नाउन हैं और एक ही बार दा का यूज हुआ है तो ऐसा माना जाएगा कि एक ही व्यक्ति के पास दो पोस्ट हैं, एक ही व्यक्ति दो पोस्ट को होल्ड करता है, तो उसको हम सिंगुलर वर्ब उसके लिए हम यूज करेंगे। जैसे यहां पर ये सेंटेंसेस दिए हैं, द प्रिंसिपल एंड टीचर, मतलब ये एक ही व्यक्ति है और एक ही व्यक्ति प्रिंसिपल भी है और टीचर भी है, तो यहाँ पर हैव लगा दिया है जो कि गलत है, तो इसलिए इसमें हैज आएगा। ये वाला सेंटेंस आपका सही है। The principal and the teacher, ये दो लोग हैं, तो इसलिए इसमें आपको हैव लगाना होगा, हैज से ये गलत हो जाएगा।
तो इस तरीके से आपको ये कॉन्सेप्ट को समझना है। आगे हम देखते हैं, If two subjects together express a single idea the verb is in the singular. यदि दो सब्जेक्ट हैं लेकिन वो किसी सिंगल आइडिया को एक्सप्रेस करते हैं या किसी एक ही चीज को वो इंडिकेट करते हैं तो उसको हम सिंगुलर में ही लिखेंगे। जैसे यहाँ पर आप लिखा है bread and butter are essential for one's life. ठीक है, हालांकि ब्रेड एंड बटर दो अलग अलग कमोडिटी हैं, दो अलग अलग आइटम हैं, लेकिन यहाँ पर हम उसको किस तरीके से यूज कर रहे हैं, यहाँ पर हम उसको कमोडिटी की तरह यूज ना करते हुए यहाँ पर हम उसके थ्रू दिखा रहे हैं कि ब्रेड एंड बटर का मतलब है रोजी रोटी या लाइवलीहुड, ठीक है, या पैसा कमाने का तरीका या आपका प्रोफेशन या आपका पेशा, उसको हम बोलते हैं ब्रेड एंड बटर। तो लाइवलीहुड जो हुआ वो सिंगुलर हुआ। ब्रेड एंड बटर का यहाँ पर मतलब है कि हम पेशा, आ, किसी व्यक्ति के पेशे की बात कर रहे हैं, उसके प्रोफेशन की बात कर रहे हैं या किसी लाइवलीहुड की बात कर रहे हैं। तो इसलिए ब्रेड एंड बटर हालांकि दो कम्युनिटी, दो कमोडिटी हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम इसको सिंगुलर में यहाँ पर लेंगे क्योंकि उसका मीनिंग यहाँ पर अलग तरीके से हम यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर bread and butter is essential for one's life. ठीक है, यदि आप इसको कमोडिटी की तरह लेते हैं, bread and butter are essential for one's life, तो इसका मतलब तो ये होगा कि ब्रेड एंड बटर को खाना एक व्यक्ति के लिए जरूरी है लाइफ को चलाने के लिए, जबकि ऐसा नहीं है। वो यदि ब्रेड एंड बटर नहीं भी खाएगा तो उसकी लाइफ चलती रहेगी। ठीक है, तो ब्रेड एंड बटर का यहाँ पर मतलब है कि हम लाइवलीहुड की बात कर रहे हैं और ये वाला जो नीचे वाला सेंटेंस है ये आपका सही है। एवरी जो होता है वो सिंगुलर होता है और उसके बाद जो नाउन आएगी वो सिंगुलर में ही आएगी, क्योंकि एवरी का मतलब होता है प्रत्येक। देखिए इसमें एक लगा हुआ है, प्रत्येक मतलब एक, ठीक है, तो चूंकि ये एक है इसलिए इसको हम सिंगुलर में यूज करेंगे। एवरी मैन ये सिंगुलर है, वुमेन सिंगुलर है। अब यहाँ पर आर लगा दिया, ये गलत है क्योंकि यहाँ पर सब्जेक्ट भी सिंगुलर आएगा एवरी के बाद और वर्ब भी सिंगुलर में आएगी। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए ये, ये मैन सिंगुलर है, वीमेन भी सिंगुलर है और ये भी सिंगुलर है। ठीक है, तो इसके बाद ध्यान रखिए एवरी के बाद सब्जेक्ट भी सिंगुलर में होगा और वर्ब भी सिंगुलर में होगी। और ये वाला सेंटेंस देखिए, ईदर मनोज और रमेश, ठीक है, यदि दो सिंगुलर नाउन ईदर या और से जुड़ी हैं तो वो दोनों सिंगुलर में यूज होंगी। ईदर मनोज और Ramesh has the key to this problem, क्योंकि ईदर और और से जब दो सिंगुलर नाउन जुड़ी होती हैं तो इसका मतलब है कि हम एक बार में एक ही व्यक्ति को ले रहे हैं, या तो मनोज को ले रहे हैं या रमेश को ले रहे हैं, तो इसलिए यहां पर सिंगुलर नाउन का यूज होगा। लेकिन यदि सिंगुलर और प्लूरल दो नाउन जुड़ी हैं, जैसे एक है यहां पर परिहस्त, एक व्यक्ति का नाम है, और एक है उसके फ्रेंड्स, तो एक नाउन हुई सिंगुलर यानी परिहस्त सिंगुलर हुआ और इस फ्रेंड्स जो हुआ वो प्लूरल हुआ। तो इस सेंस, इस, इस तरह के सेंटेंसेस में हम क्या करते हैं, इस तरह के सेंटेंसेस में दो रूल मैं आपको बताऊंगा। एक तो रूल ये है कि सिंगुलर हमेशा पहले आएगा, प्लूरल हमेशा बाद में आएगा।
और प्लूरल सब्जेक्ट के बाद प्लूरल नाउन का ही प्रयोग होगा। ठीक है, neither Parihast nor his friends were present at the party, ये सेंटेंस सही है। पहले हम सिंगुलर को लिखेंगे हमेशा, पहले प्लूरल नहीं आएगा, पहले सिंगुलर लिखेंगे, उसके बाद प्लूरल लिखेंगे और प्लूरल सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग फिर प्लूरल वर्ब हम लिखेंगे। तो ये सेंटेंस आपका नीचे वाला करेक्ट है। आगे हम देखते हैं, यदि दो subject, two or more subject of different persons connected by or, nor, either or neither nor, verb agrees to the subject nearest to it. इसका मतलब क्या है कि जैसे ये दो पर्सन है, शी एक अलग पर्सन है और आई एक अलग पर्सन है। ठीक है, आई को वैसे हम प्लूरल मानते हैं, शी को हम सिंगुलर मानते हैं। तो यहाँ पर जो वर्ब आएगी वो इसके पास वाला जो सब्जेक्ट होगा उसके अकॉर्डिंग आएगी। ठीक है, जैसे इस सेंटेंस में शी भी लिखा है और आई भी लिखा है, लेकिन वर्ब जो है वो आई के अकॉर्डिंग आएगी क्योंकि आई जो है वो विल के पास में है। अब आई के हिसाब से शैल आना चाहिए यहाँ पर, तो इसलिए ये सेंटेंस गलत है। यहाँ पर आई के हिसाब से शैल आ रहा है तो ये सेंटेंस आपका सही है। तो इसको या तो आप इस तरीके से लिखिए या फिर इस तरीके से लिखिए, ईदर she will, तो सी के साथ यहाँ पर विल सही है और यहाँ पर आई के साथ शैल सही है। तो या तो आप इस तरीके से लिखिए इस सेंटेंस को या फिर इस तरीके से लिखिए। ये नीचे वाले दोनों सेंटेंस करेक्ट हैं और ऊपर वाला गलत है क्योंकि यहाँ पर आई के साथ ये जो विल लगा है ये नहीं आएगा, यहाँ पर आई के साथ क्या आएगा, शैल। अब नीदर राम और neither Ram nor Riya has done his her their work, ये भी काफ़ी कंफ्यूजिंग सेंटेंस है। इसमें हम जो वर्ब लगाएंगे वो, वो पास वाला जो सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग लगाएंगे। तो यहाँ पर हिज, हर और देयर के पास में कौन सा है, रिया पास में है, तो रिया एक गर्ल का नाम है, तो इसलिए हम यहाँ पर जो आपका आंसर होगा वो होगा हर। ठीक है, neither Ram nor Riya has done her work, ये सेंटेंस आपका सही है। एरर ऑफ प्रॉक्सिमिटी, ये क्या है, प्रॉक्सिमिटी का मतलब होता है क्लोजनेस या नियरनेस। ठीक है, तो रियल सब्जेक्ट आपको लेना है। जैसे यहां पर आप देखिए, the homework of many students is incomplete, तो यहां पर जो रियल सब्जेक्ट है वो स्टूडेंट्स नहीं है, जो रियल सब्जेक्ट है वो होमवर्क है जो कि सिंगुलर है। तो इसलिए होमवर्क के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो वर्ब आएगी वो आपकी आएगी सिंगुलर, तो इसलिए नीचे वाला जो सेंटेंस है ये इसमें करेक्ट है। आगे हम देखते हैं word join to a singular subject by, देखिए ये काफ़ी सारे वर्ड मैंने दिए हैं यहाँ पर, as well as, along with, in addition to, with. तो इनके बाद यदि दो सब्जेक्ट जुड़े हैं तो वर्ब जो आएगी वो पहले वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आएगी, मतलब इनसे पहले जो सब्जेक्ट दिया है उनसे उनके अकॉर्डिंग आएगी। जैसे यहाँ पर गुरु और डिसाइपल्स, इसको हम डिसीपल नहीं पढ़ेंगे, इसको हम डिसाइपल पढ़ते हैं। डिसाइपल का मतलब होता है चेला या शिष्य।
तो as well as, in addition to, along with, to, with, together with, यहाँ पर जितने भी मैंने वर्ड दिए हैं, लाइक, अनलाइक, इनसे यदि दो नाउन जुड़े हैं तो जो वर्ब आएगी वो पहले वाले नाउन के अकॉर्डिंग आएगी। यहाँ पर गुरु जो है वो सिंगुलर है तो इसलिए सिंगुलर नाउन आएगी यहाँ पर, और नीचे वाला जो सेंटेंस है ये आपका सही यहाँ पर माना जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये जो कॉन्सेप्ट है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये वर्ड यहाँ पर काफ़ी सारे वर्ड मैंने दिए हैं, ये बैंकिंग के लिए भी काफ़ी यूजफुल है और एसएससी के लिए भी काफ़ी यूजफुल हैं। अब यहाँ पर देखिए आप, ईदर, नीदर, ईच, एवरीवन, ये सारे सिंगुलर हैं। ईदर, नीदर, ईच और एवरी, एवरीवन, और यहाँ पर मैनी ए, मैनी प्लूरल है लेकिन मैनी ए सिंगुलर है, ठीक है। जैसे यहाँ पर दिया है मैनी ए मैन हैव, ये गलत है, मैनी ए लगा है तो मैन आएगा यहाँ पर, लेकिन मैन सिंगुलर है तो उसके बाद यहाँ पर हैज आएगा। मैनी ए मैन हैज, ये सेंटेंस सही है नीचे वाला इसमें, ठीक है। तो आपको कॉन्सेप्ट्स को समझना है, आपको रटना नहीं है किसी भी चीज़ को, कॉन्सेप्ट को समझना है। कॉन्सेप्ट को आप समझेंगे तो आपको सारी चीज़ें याद रहेंगी, याद रहने के अलावा आप उनको सही तरीके से इस्तेमाल कर पाएंगे। जैसे plural noun denoting a specific quantity और अमाउंट, क्वांटिटी और अमाउंट जितने भी होते हैं वो सारे सिंगुलर होते हैं। जैसे five hours are too short a time to जज वंस पर्सनैलिटी, मतलब पाँच घंटे का जो समय है वो किसी व्यक्ति के पर्सनैलिटी को चेक करने के लिए बहुत कम है। तो पाँच घंटे का जो समय है वो एक, वो एक क्वांटिटी या एक अमाउंट है, ठीक है। जैसे यहाँ पर लिखा है ए टाइम, तो ए टाइम का मतलब है कि इसको हमको सिंगुलर में लेना चाहिए। फाइव आवर्स अपने आप में प्लूरल है, लेकिन वो अपने आप में फाइव आवर्स मिला के एक क्वांटिटी बन जाती है, एक अमाउंट बन जाता है, तो इसलिए यहाँ पर आपको सिंगुलर में इसको लिखना पड़ेगा। फाइव आवर्स इज यहाँ पर आपको लिखना होगा और ये सेंटेंस आपका सही हो जाएगा। आगे हम देखते हैं my friend philosopher and guide have come. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेंटेंस है कि मेरा फ्रेंड और मेरा फिलोसफर और मेरा गाइड यहाँ पर आ चुका है। मतलब एक ही व्यक्ति के लिए हम बोल रहे हैं कि एक ही मेरा जो फ्रेंड है वो फिलोसफर भी है और गाइड भी है मेरा, ये अलग-अलग व्यक्ति नहीं है, एक ही व्यक्ति फ्रेंड भी है, फिलोसफर भी है और गाइड भी है। तो इसलिए इसके लिए हम हैज़ का प्रयोग करेंगे, हैव का नहीं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, काफ़ी कंफ्यूजिंग हो सकता है ये। Slow and steady win the race, गलत क्यों है ये सेंटेंस? इसलिए गलत है क्योंकि ये स्लो एंड स्टेडी जो हम एडजेक्टिव फ्रेज यूज कर रहे हैं ये एक व्यक्ति के लिए यूज कर रहे हैं कि एक ऐसा व्यक्ति जो धीमे तो चलता है लेकिन मजबूती से चलता है, वो आखिरी में रेस को जीत जाता है, ठीक है। तो स्लो एंड स्टेडी हम एक व्यक्ति के लिए यूज कर रहे हैं और वो व्यक्ति एक ही है, तो इसलिए यहां पर स्लो एंड स्टेडी विंस हम बोलेंगे, विन नहीं बोलेंगे। तो नीचे वाला जो सेंटेंस है ये आपका करेक्ट सेंटेंस है।
अब इसमें देखिए fish and chips is my favourite dish. तो यहाँ पर हमने इसको लगाया, इसलिए लगाया क्योंकि फिश और चिप्स मिला के एक डिश का नाम है, एक खाने की चीज़ का नाम है। हालांकि ये दो अलग अलग चीज़ें हैं, लेकिन ये दोनों मिल के एक डिश बना देती हैं। तो fish and chips is my favourite dish, ठीक है। तो इस तरीके से इसको आपको यूज करना है। अब यहां पर देखिए poverty and misery comes together. Comes together इसलिए गलत है क्योंकि पॉवर्टी एक अलग चीज है और मिजरी एक अलग चीज है। पॉवर्टी का मतलब है गरीबी और मिजरी का मतलब है बहुत ही बुरी बुरी हालत, बहुत ही बहुत ही आपकी जिसको हम बोलते हैं दुर्दशा। तो poverty and misery come together, इस तरीके से सही होगा क्योंकि ये दो अलग अलग नाउन है, ये एक ही नहीं है। My father unlike my uncles, unlike से जुड़ा है फादर और अंकल, अनलाइक से जुड़ा है, तो इसमें जो जो वर्ब आएगी वो फादर के हिसाब से आएगी, ठीक है, इसके साथ अनलाइक के पहले जो वर्ड आएगा उसके हिसाब से आएगी। तो यहाँ पर फादर सिंगुलर है तो इसलिए यहाँ पर हम इसका प्रयोग करेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पर। आगे हम देखते हैं a white and black cow was grazing in the ground. अब देखिए एक ही काऊ है और वो एक ही काऊ है इसलिए उसको हमने सिंगुलर में लिखा है, और एक ही काऊ है लेकिन इसके दो कलर हैं, व्हाइट और ब्लैक कलर की है वो वो गाय। A white and black cow का मतलब है कि एक ही गाय, एक ही गाय के दो कलर हैं, एक ही गाय दो कलर में है, वो आधी वो काली है और आधी वो सफेद है। चूंकि यहां पर ए एक ही बार लगा है इसलिए इससे इंडिकेट होगा कि गाय एक ही है लेकिन वो दो कलर की गाय है, तो इसलिए इसमें हम क्या लगाएंगे, इसमें हम वॉज लगाएंगे। तो वॉज यहां पर ये सही है। अब यहां पर देखिए a white and a black cow, ठीक है। अब ए यहां पर दो बार लगा, एक यहां पर और एक यहां पर, इसका मतलब ये दो गायें हैं अलग अलग कलर की, तो यहां पर ये वर जो है वो आपका सही है। तो इस तरीके से आपको कॉन्सेप्ट को समझना है, कॉन्सेप्ट को आप समझेंगे तो आप कभी भी मात नहीं खाएंगे। अब आप इसमें देखिए Churchill was a great orator and a great politician of his time. अब हम चर्चिल के बारे में, चर्चिल जो है विंस्टन चर्चिल, उसको ऑरेटर भी बोल रहे हैं और पॉलिटिशियन भी बोल रहे हैं, मतलब एक ही व्यक्ति ऑरेटर भी है और पॉलिटिशियन भी है, तो इसलिए अलग अलग ए ये लगाने की जरूरत नहीं है। Churchill was a great orator and politician of his time, काफी अच्छा सेंटेंस है ये। The director and the producer, इसमें क्या आएगा, इसमें दो लोग हैं क्योंकि दा दो बार यूज हो रहा है, तो इसका मतलब है कि दो लोग हम यहाँ पर काउंट कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर हैव का प्रयोग होगा। हैव यहाँ पर आपका सही माना जाएगा, हैज नहीं आएगा। हैज राम और श्याम कम, तो यहाँ पर हम हैव लगाएंगे कि हैज लगाएंगे, यहाँ पर हम लगाएंगे हैज, क्योंकि और का मतलब है जब और से दो चीजें जुड़ी होती हैं तो उसका मतलब होता है सिंगुलर, या तो राम या फिर श्याम।
Either of the five members is at fault. Five members के लिए हम ईदर का प्रयोग नहीं करेंगे, फाइव के लिए हम वन ऑफ द का प्रयोग करेंगे और फाइव मेंबर्स आएगा और यहाँ पर इज आएगा, ये बिल्कुल सही है। वन के बाद जो वर्ब आती है वो सिंगुलर में आती है, ये वर्ब सिंगुलर में है यहाँ पर दी है, लेकिन सब्जेक्ट प्लूरल में आता है, जैसे यहाँ पर मेंबर्स दिया है ये प्लूरल में है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट सेंटेंस है। बोथ के बाद हम नॉट नहीं लगाते, both of them did not take the exam, both के बाद हम नीदर लगाते हैं, मतलब बोथ के साथ नॉट का प्रयोग नहीं होता, ठीक है। ये बोथ के साथ यहाँ पर नॉट का प्रयोग हुआ है, ये गलत है। नीदर ऑफ देम हम लगाएंगे, neither of them took the exam, तो ये सेंटेंस गलत, ये सेंटेंस सही है। काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये। जितनी भी बीमारियां होती हैं, डिजीज, स्पोर्ट्स और सब्जेक्ट्स, भले ही उनके बाद एस लगा हो, वो सिंगुलर में मानी जाती हैं क्योंकि वो एक ही सब्जेक्ट होता है। जैसे फिजिक्स हुआ, स्टेटिस्टिक्स हुआ, कोई सा भी सब्जेक्ट हुआ, इकोनॉमिक्स हुआ, तो ये सारे आपके सिंगुलर में ही लिखे जाते हैं। लेकिन स्टेटिस्टिक्स का मतलब यदि डेटा के हम सेंस में यूज कर रहे हैं तो वो आपका प्लूरल माना जाएगा। जैसे यहाँ पर आप देखिए, statistics is a difficult subject, ये सेंटेंस सही है क्योंकि एज ए सब्जेक्ट हम यहाँ पर इसको इंडिकेट कर रहे हैं और यहाँ पर हम इसको डेटा के सेंस में, आंकड़े के सेंस में यूज़ कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर इसका हैव का प्रयोग जो हुआ है वो सही हुआ है। ये दोनों सेंटेंस करेक्ट हैं। इसके बाद आगे हम देखते हैं the appeal of the victims for the transfer of the cases related to rights to some other states. अब इसमें क्या आएगा, इसमें जो रियल सब्जेक्ट है वो क्या है, इसमें रियल सब्जेक्ट आपका अपील है, ठीक है, अपील सिंगुलर है तो इसलिए इसमें हम हैज का प्रयोग करेंगे, हैव का नहीं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेंटेंस है पर्टिकुलरली बैंकिंग एग्जाम के लिए, क्योंकि उसमें इसी तरीके के लेंदी सेंटेंस आते हैं। The audience have taken seats, अब चूंकि यहाँ पर सीट्स आ रहा है और सीट्स काउंटेबल होती हैं और कई सारी होती हैं, तो इसलिए हम यहाँ पर लगाएंगे देयर। और यहाँ पर ये, यहाँ पर हमने the jury has given its verdict, ये सही है क्योंकि इस पूरी जूरी ने मिलकर एक वर्डिक्ट दिया है, एक न्याय दिया है, तो इसलिए ये सेंटेंस सही है। यहाँ पर हम डिवाइड की बात कर रहे हैं, डिवाइड का मतलब है कि काफ़ी सारे मेंबर्स हैं, तो इसलिए यहाँ पर हम इट्स नहीं लगाएंगे, यहाँ पर हम लगाएंगे देयर, और ये नीचे वाला सेंटेंस आपका सही है। यहाँ पर हम देखते हैं hundred rupees is in my pocket, ये सेंटेंस सही है, ठीक है। ये सेंटेंस सही क्यों है, क्योंकि यहाँ पर ये हंड्रेड रुपीज़ एक अमाउंट की तरह यूज हो रहा है, तो ये सेंटेंस सही है। Hundred rupees are to be distributed, यहाँ पर हम संख्या की बात कर रहे हैं कि हंड्रेड रुपीज़ को आ, बांटा जाना है स्टूडेंट्स में, ठीक है। तो यहाँ पर ये अलग अलग पार्ट्स हैं, दस दस रुपये हम बांटेंगे या एक एक रुपये बांटेंगे हम, तो इसलिए यहाँ पर ये प्लूरल प्लूरल का यूज़ होगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस मैंने लिए हैं। फाइव थाउजेंड, फाइव के बाद थाउजेंड में एस नहीं लगेगा, ये सही है।
रुपीज़ यहाँ पर सही है, five thousand rupees is a handsome amount. ये सेंटेंस सही इसलिए है क्योंकि पाँच हज़ार की रकम की हम बात कर रहे हैं, पाँच हज़ार का जो अमाउंट है वो एक हैंडसम अमाउंट है, तो इसलिए ये सेंटेंस यहाँ पर सही है। Five thousand rupees have been spent on different useful commodities. तो यहाँ पर भी हम इसको five thousand rupees have been spend का मतलब है कि सौ रुपये किसी पे स्पेंड किए, फिर दो सौ किसी और पे स्पेंड किए, फिर पाँच सौ किसी और पे स्पेंड किए। तो इसको हम अलग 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 एक संग तरह ले रहे हैं, तो इसलिए ये वाला सेंटेंस सही है। यहाँ पर हम हैव का प्रयोग करेंगे। ये वाले सेंटेंस देखिए, she is one of the noblest women that has और have lived on this earth. यहाँ पर देखिए ये दैट होता है रिलेटिव प्रोनाउन, इसके पहले जो नाउन होगी जिसको हम एंटीसीडेंट बोलते हैं उसके अकॉर्डिंग ये नाउन आएगी। तो यहाँ पर विमेन प्लूरल है तो यहाँ पर हम हैव का प्रयोग करेंगे। यहाँ पर देखिए ये दोज लगा है हु से पहले, तो ट्रस्ट में एस नहीं आएगा, यहाँ पर ये गलत है। यहाँ पर ये सही है क्योंकि हु से पहले प्लूरल नाउन लगी है इसलिए ट्रस्ट यहाँ पर सही है, और यहाँ पर आई ना आते हुए यहाँ पर आएगा दे। ये सेंटेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मोर देन वन जो होता है वो सिंगुलर होता है, ठीक है। More more than one man was present there, ये सिंगुलर सही है ये सेंटेंस। ग्रेट मैनी जो होता है या गुड मैनी जो होता है वो प्लूरल होता है, ठीक है, इसके साथ हैव आता है। अब यहां पर देखिए one should be followed by one only. One के बाद जब पॉजेसिव केस हम लगाएंगे तो वंस लगाएंगे, हिज नहीं लगाएंगे। One must tolerate one's friend as well as one's enemy, his enemy नहीं लगाएंगे। यहां पर सही होगा आपका वंस। वन ऑफ के बाद, वन ऑफ के बाद जो नाउन या प्रोनाउन आएगा वो प्लूरल में आएगा। जैसे देम भी इसमें आप लगा सकते हैं और वॉइस भी लगा सकते हैं, लेकिन वर्ब जो आएगी वो सिंगुलर में आएगी क्योंकि वर्ब जो जुड़ी हुई है वो वन से जुड़ी हुई है। वी के बाद यदि ईच आता है तो वो प्लूरल में माना जाएगा, ठीक है। इसका सब्जेक्ट जो है वो वी है, तो ये सही आपका यहाँ पर हो जाएगा, ये सेंटेंस सही है आपका। मोर देन इज सिंगुलर और मोर के बाद यदि कोई प्लूरल नाउन आती है तो वो प्लूरल होगी। जैसे more than one city was in ruins. Ruins का मतलब है कि बर्बादी, बर्बादी पर थी, एक से ज़्यादा सिटी बर्बादी की कगार पर थी, ये इसका मतलब है। तो यहाँ पर मोर देन वन जो होगा वो सिंगुलर होगा क्योंकि वन जो होता है वो सिंगुलर होता है, तो वन के बाद जो सब्जेक्ट आएगा ये सिंगुलर में ही आएगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए more cities than one, more than one city और मोर सिटीज देन वन, तो यहाँ पर मोर लिखा है तो मोर के बाद तो मैं प्लूरल ही लगाऊंगा, और जब सिटीज प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होगी। इसको इस तरीके से आप समझ सकते हैं।
तो इसमें मैंने subject verb agreement के कुछ क्वेश्चंस इसमें मैंने लिए हैं और मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आए होंगे। आप इसको कई बार देखिए इस वीडियो को, डेफिनेटली ये सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएंगे। किसी भी चीज़ को आपको रटना नहीं है, कॉन्सेप्ट्स को समझना है। यदि कोई भी चीज़ आपको समझ में नहीं आई, आ, कोई भी कन्फ्यूज़न या डाउट है तो ज़रूर आप मुझे बताएं। ज़रूर आप अपना फीडबैक आप इस नंबर पर मुझे दें। आ, ये व्हाट्सएप नंबर भी है मेरा, मुझे आप कॉल भी कर सकते हैं। और डेफिनेटली कोई भी आपको गलती लगी हो इसमें, किसी भी वर्ड में, किसी भी स्पेलिंग में, किसी भी तरह की कोई गलती या कोई लैप्स आपको लगा हो तो ज़रूर आप इंडिकेट करें डिस्कशन में या फ़ोन के थ्रू या मेल के थ्रू, और डेफिनेटली मैं उसको अप्रिशिएट करूँगा। और इंग्लिश एडवांटेज ग्रुप है ये फेसबुक पर, इसको भी आप ज़रूर ज्वाइन करें। यहाँ पर मैं सारे नोटिफिकेशंस डालता हूँ, इससे भी आपको डेफिनेटली हेल्प मिलेगी। So thank you very much for watching this video. Thank you.